हम sublimation mobile तौर बनाने जा रहे हैं तो उसके पहले हमें एक प्रिंट ची होता है जो कि हमने प्रिंट लेडिया है अब इसे मैं प्रिंट कमांड देने जा रहा हूँ इसके लिए हमें जो प्रिंटर चाहिए होगा है एक्सल एल आट्टो पांच इसके पास सेटिंग और इसे पोके कर दिया और यहां समय प्रिंट पे क्लिक कर दिया अब आप रहा प्रिंट चला गया है अब हम इसे हम अपने कवर पे यह स्पेशल टेप आती है इसके लिए इसकी साहता से हम इसे अपने कवर पे सेट कर रहे हैं यह देखिए अब इसे हमने अपने कवर पे लगा दिया है और हमने मशीन भी आउन कर दी है जिसमें हम इसे रियार करेंगे इसका टेमटेचर एक सो नबबए पहुंचता है जो कि यह सेट होता है रिदिया कि प्रकेंगे तस मिनट है सब्सक्राइब सेट होंगी यहां से 2 हीट लग रेटे पहुंचान है जब इसका टेंप्रेचर एक नम्पर पहुंच जाएगा तो यह मशीन हमारी बीप देगी जिसे गेम पर रख जाया है कि मशीन इक नम्पर पहुंच रही है देखे यह पहुंच गई और यह हमें बीप दे रही है और दोस्तों ध्यान रखें इस पर काम करें पहले सेफ्टी का ध्यान रखें जिन गलप्स का इस्तमाल जरूर करें इसलिए आपके हाथ तो फोई नुपसान देखे हमें एक कवर बीट में रख दिया है अब हम इसका ही उपर वाला वैक्यूम वाला कवर बंद करेंगे इसको अच्छी तरह बढ़ती है और हमने यहां पर एक वैक्यूम का बटन है हमने इसको दबा दिया अब इसको अब इसको अच्छी तरह हो यहां से हम साइडों से अच्छी तरहों प्रेस कर लेंगे ताकि कवर कहीं जे भी खराब ना बने अच्छा कवर बने यह देखिए अब यह हो गया है अब हम मशीन का डूर बंद कर देंगे और इसके बाद यह टाइमिंग का बटन है अभी टैम्टरेचर दुबारह 190 तक जाएगा उसके बाद हमने टाइमिंग का बटन करना है इसी तरह से हम इसमें काप बगारा भी बनाते हैं काप हो गए काप के प्रिंटिंग करते हैं लोग यह देखिए जिस तरह से कि यह देखिए अब पहुंच गया है मैं इसकी टाइमिंग ओन कर रहा हूं कि टाइमिंग चालो हो गई है अब ठीक दस निट में यह आपका कवर स्यार हो के हम इसमें एक बार में लग लग बारा कम बनाते हैं और चाल मोबाइल कवर बना सकते हैं यह है टीशिट प्रिंटिंगी मशीन जिसमें कि हम टीशिट प्रिंट करते हैं सब्लीमेशन टीशिट कि अब दीक दोती है अब डाइज गिंग करते हैं यह आफिक दीक अब आफ नट आफ शो शकीन रहा आए यह है तंपिक दोल शो यह है करते है कि यह देखिए दो अब यह टाइम पुरा हो गया है अब हम इसका कवर खोलें यह ने कवर खुला इसमाना प्रवर्ड रेडी हो गया है मशीन बंद करेंगे और आपकर देंगे मशीन की कि कमर को हलकासा ऐसे साइडों से मोड लेंगी क्योंकि यह तो लूद हो सकता है उससे पहले हम पहले चेक करेंगे कोनों से यह प्रिंट हुआ है अच्छी तरह तो हमारा अच्छी तरह प्रिंट हो गया है तो यह देखे दोस्ते हमारा अच्छी तो गया है जब बढ़िया प्रिंट हुआ है इसी तरह से दोस्तों हम अपने और कवार्ड कर सकते हैं अब नेक्ट वीडियो में आपको मैं मग प्रिंट करके दिखाऊंगा क्यों मग कैसे प्रिंट करते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले अन्यवाद कर दो कर दो